जय श्री श्याम दोस्तों, स्वागत है आपका Prachin Dharm Gyaan चैनल में।
दोस्तों, इस बार Devuthani ekadshi 23 नवंबर दिन गुरुवार को मनाई जाएगी और इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु चार महीने की योग निद्रा से बाहर आते हैं और इसी दिन से चार महीने से रुके हुए सभी मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, देवउठनी एकादशी को सभी 24 एकादशियों में सबसे पवित्र माना जाता है। इसे प्रबोधनी एकादशी या देवउठनी एकादशी भी कहा जाता है और देव प्रबोधनी एकादशी के दिन ही तुलसी जी का विवाह भी संपन्न किया जाता है। तो इसी पावन दिन तुलसी के पौधे में अर्पित कर देंगे ये एक चीज, तो धन दौलत से भर जाएगी आपकी जेब। दोस्तों, इस बार प्रबोधनी एकादशी 23 नवंबर दिन गुरुवार को मनाई जाएगी और इस दिन जो भी व्यक्ति व्रत उपवास रखता है उसके ऊपर भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की विशेष कृपा बरसती है। और शास्त्रों के अनुसार मान्यता है कि भगवान श्री हरि विष्णु को तुलसी जी का पौधा बहुत ही प्रिय होता है, क्योंकि इस पौधे में माता लक्ष्मी का वास होता है। तो देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी जी के पौधे में कुछ चीजें अर्पित करने से घर में सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। तो चलिए अब आपको बताते हैं कौन सी हैं वो चीजें जो आपको देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में अर्पित करनी है। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ इस जानकारी को अधिक से अधिक शेयर कर दें। दोस्तों, देवउठनी एकादशी के दिन एक लाल रंग का कलावा लेकर तुलसी मैया के सामने आपकी जो भी इच्छाएं हों, जो भी मनोकामनाएं हों, उनको बोलते हुए तुलसी मैया में इस कलावे को बांध दें और एक लाल रंग की चुनरी इस दिन तुलसी मैया को अर्पित कर दें। तुलसी मैया को एक लाल रंग की चुनरी उड़ा दें और तुलसी मैया में कच्चा दूध अर्पित कर दें और एक शुद्ध घी का दीपक तुलसी मैया के समक्ष जलाकर तुलसी मैया की ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः बीज मंत्र का जप करते हुए ग्यारह परिक्रमा लगाएं। इस उपाय के करने से आपकी जो भी मनोकामनाएं हों, जो भी इच्छाएं हों, वो भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा से अवश्य ही तिरतालीस दिनों में पूरी हो जाएंगी। लेकिन ध्यान रहे, आपको ये उपाय तिरतालीस दिनों तक करना है। देवउठनी एकादशी के दिन लाल रंग का कलावा माता तुलसी में बांधकर उसके बाद तिरतालीस दिनों तक कच्चा दूध तुलसी मैया में अर्पित करना है और शुद्ध घी का दीपक तुलसी मैया के समक्ष जलाना है और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जप करते हुए तिरतालीस दिनों तक ग्यारह परिक्रमा भी लगानी है। साथ ही इस चीज का भी ध्यान रखना है कि एकादशी और रविवार के दिन आपको तुलसी मैया में दूध अर्पित नहीं करना है और इस दिन ना ही जल अर्पित करना है और ना ही इस दिन तुलसी मैया के पत्ते तोड़ने हैं, क्योंकि इस दिन तुलसी मैया भगवान श्री हरि विष्णु के लिए निर्जला व्रत रखती है। तो दोस्तों, एकादशी व्रत में इन बातों का ध्यान अवश्य ही रखना चाहिए। तो चलिए अब आपको एक उपाय उनके लिए बताते हैं जिनके विवाह में अड़चने आ रही हैं, जिनके विवाह में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तो एकादशी व्रत के दिन सुबह स्नान आदि से निर्वृत्त होकर भगवान विष्णु के सामने व्रत का संकल्प लें और सच्चे मन से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करके पीले रंग का पुष्प अर्पित करें, पीले रंग की मिठाई का भोग लगाएं, शुद्ध घी का दीपक जलाएं और इसके साथ ही पीले रंग के वस्त्र अर्पित करें, एक हल्दी की गांठ अर्पित करें और 11 तुलसी दल भी अर्पित कर दें। और फिर भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी के सामने आपके विवाह में आ रही अड़चनों को दूर करने के लिए प्रार्थना करें। तो ये एक बहुत ही शक्तिशाली और चमत्कारी उपाय है। इस उपाय के करने से भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से जल्दी ही आपके घर में भी सहनाइयां गूंज उठेंगी। और इस उपाय के करने से आपके या आपके बच्चों के विवाह में जो भी अड़चने आ रही हैं वो सब दूर हो जाएंगी। यदि आपको देवउठनी एकादशी के दिन करने वाले ये उपाय अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कमेंट में लिख दें जय श्री हरि विष्णु, जय माँ लक्ष्मी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।